तो अब हम लोग सवाल नंबर 21 से आगे बढ़ेंगे 30 तक, और ये मान लीजिए कि ये आपको बहुत ढंग से समझ में आने वाला है। और ये सवाल आप देख सकते हैं, ये सवाल पॉलिटेक्निक 2014 में आपको मिल गया था, यानी 2014 के पेपर में ये क्वेश्चन आया था। तो mensuration का सवाल नज़रअंदाज आपको करना ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक एक चीज़ों को बारीकी से समझते हुए हल करते हैं। लिखा कि 5 सेंटीमीटर भुजा का एक घन एक आयताकार टैंक जिसका माप 25 सेमी गुणे 18 सेंटीमीटर है उसमें रखा गया है। इसमें 3 सेमी गहराई तक पानी है। शेष टैंक में कितना पानी और डाला जाए कि घन से ठीक ढक जाए। यहाँ पर कंडीशन आपको समझना, अगर आप कंडीशन समझ जाएंगे तो आपके लिए आसान होगा। कंडीशन का मतलब ये है, एक घन है 5 सेंटीमीटर भुजा वाला, यानी छोटा सा कोई टुकड़ा है, गुटका है, उसे एक बड़े से बर्तन में, वो क्या आयताकार बर्तन है, उसमें रखा गया है। समझ लीजिए कि एक भगोने के अंदर, भगोना तो गोल होता है लेकिन मैं आयताकार भगोने की बात कर रहा हूँ, आयताकार बर्तन में एक घन रखा गया है और उस बर्तन में 3 सेंटीमीटर ऊंचाई तक पानी भरा है और 5 सेंटीमीटर भुजा वाला घन उसके अंदर रखा गया है। तो ज़रा सोचिए, 3 सेंटीमीटर पानी पहले से है और 5 सेंटीमीटर का कोई सामान उसमें रखा जाएगा तो सामान कितना सेंटीमीटर पानी से भीगा रहेगा? जितना सेंटीमीटर तक पानी है उतना ही ना, तो 2 सेंटीमीटर क्या होगा, खाली रह जाएगा। बात को समझिएगा कि जब घन उसमें रख दिया गया तो 3 सेंटीमीटर तक पानी है, इसका मतलब घन 5 का है तो इसका मतलब 2 सेंटीमीटर घन का हिस्सा पानी में नहीं डूबा है और 3 सेंटीमीटर घन का हिस्सा पानी में डूबा है। समझ में आ रही बात? टैंक में कितना पानी और डाला जाए कि घन ठीक ठीक ढक जाए। मतलब जो घन उसके अंदर डाला गया है उसको ढकने के लिए जितना ऊंचाई तक घन का हिस्सा नहीं डूबा है, सिर्फ उतने ऊंचाई तक पानी उसमें क्या करना है, डालना है। क्लियर? चलिए तो हम लोग करेंगे क्या, घन की ऊंचाई पानी से ऊपर जितनी है वो कितनी है, 2 सेंटीमीटर। अरे यार ऐसे बात को समझ लो ना, टोटल घन 5 सेंटीमीटर है, 3 सेंटीमीटर डूबा तो 2 सेंटीमीटर बचा ना, तो बचा हुआ ऊंचाई, समझ रहे बात को, अगोड़े आयताकार टंकी का लंबाई चौड़ाई, तो पानी कितना डालना है बता रहा हूं मैं। डाले गए पानी का आयतन, डाले गए पानी का आयतन बराबर होगा लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। तो लंबाई चौड़ाई 25 18 दिया है, 25 और 18 आयताकार बर्तन का, और ऊंचाई कितना ऊंचा और भरना भाई, जितना ऊंचा बाकी है घन उतना ही ऊंचा ना, तो 2, तो 25 दूना 50, 18 25 90, 900 घन सेंटीमीटर पानी और इसमें डालना है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, ये जो घन है ना, 5 सेंटीमीटर लंबा चौड़ा और 2 सेंटीमीटर ऊंचा हिस्सा इसका बाकी है। मेरी बात को सुन के समझेंगे तो सवाल समझ जाएंगे। घन जितना पानी से बाहर है उतना तो घटाना पड़ेगा इसमें से, क्योंकि घन जितना दूरी में रहेगा उतना दूरी तो पानी रहेगा नहीं, उसके बाद रहेगा। तो घन का आयतन इसमें से घटाएंगे, लेकिन कितना घन, जितना हिस्सा पहले पानी से ऊपर था उतने ही हिस्से का आयतन घटा देंगे, ठीक है। तो पानी के ऊपरी हिस्से वाले घन का आयतन, पानी के ऊपरी हिस्से के घन का आयतन, घन का आयतन, तो ये इसमें देखिए 2 ही सेंटीमीटर ऊंचा है, बाकी घन का तो होता है 5 5 सब कुछ, लेकिन ऊंचाई इसका घट जा रहा है 2 ही सेंटीमीटर। तो 5 गुणे 5 गुणे 2 यानी हो जाएगा ये 50। अब 900 में से 50 घटा दीजिए, आपका आंसर 900 माइनस 50 बराबर 850 घन सेंटीमीटर पानी उसके अंदर और डालना जाएगा, तब जा कर के घन पूरी तरह से ढक जाएगा। बहुत बच्चे इस बात को अभी तक नहीं समझे होंगे, तो मैं दोबारा एक बार ओवरव्यू देता हूं, तब समझ जाओगे। जैसे मान लीजिए आप 4 कोन की एक बाल्टी लीजिए, बाल्टी में कोई ईंट का टुकड़ा डाल दीजिए, ईंट का कुछ हिस्सा डूबा हो कुछ न डूबा हो, तो जो डूबा है वो 3 सेंटीमीटर तक पानी भरा और डूबा है, और 5 सेंटीमीटर का ईंट का टुकड़ा है मान लो, तो 2 सेंटीमीटर खाली है ना। तो जितना हिस्सा ईंट का टुकड़ा खाली है, ऊपर नहीं डूबा है, उसका आयतन मैंने निकाल लिया। और फिर जितना हिस्सा ऊपर वो नहीं डूबा है उस हिसाब से पूरे बर्तन का आयतन निकाल लिया। तो पूरे बर्तन के आयतन में से ईंट का आयतन घटेगा, कितना ईंट का, जितना सिर्फ ऊपर उठा था पानी से उतने का। तो वही मैंने यहाँ 900 में से 50 घटाया है। अगर आप सीरियस होंगे तो ज़रूर समझे होंगे। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 22, बहुत अच्छा सवाल है ये। कह रहा कि एक बेलनाकार स्तंभ का वक्र पृष्ठ 264, वक्र पृष्ठ यानी 2 पाई RH 264 वर्ग मीटर है, आयतन 924 घन मीटर है, इसके व्यास का इसकी ऊंचाई से अनुपात क्या होगा। तो एक काम करते हैं, <clears throat> पहले इनका अनुपात निकाल लेते हैं, वक्र पृष्ठ बटे आयतन। आयतन का सूत्र होगा पाई are square H. <clears throat> बराबर हम लिख देंगे 924, वक्र पृष्ठ कितना है 924, सॉरी 264 है। वक्र पृष्ठ हमारा कितना है 264 है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 264, क्या हो गया है, गलत लिखा रहा, 264। अब बटे आयतन की जगह पर 924 लिख देना है, ये दिया है यहाँ पर देखिए आयतन 924। अब काटिए इसको, 2 से काटिए सीधे 11 से काट देते हैं, ठीक है, 11 से काट देते हैं। तो 11 से काटेंगे, 11 दूनी 22, 11 चौक 44, नीचे वाला 11 से काटे 11 8 88, 4 बचा, फिर 11 चौक 44, फिर 12 काटो, 12 दूनी 24, 12 7 84, 2/7। इधर एच और एच काट लो, पाई से पाई काट लो, आर से एक आर काट लो, क्या बचा 2/r बराबर 2/7। ठीक है, क्या बज रहा जी, मैडम का फ़ोन बज रहा है। तो यहाँ पर देखिए ऊपर से 2 और 2 क्या होगा, कट जाएगा, आर बराबर 7 आ गया। ठीक है, अब इसी तरीके से हम h का मान निकाल लें तब ना अच्छा है। तो 2 पाई आर एच वक्र पृष्ठ देखिए 264 दिया है, तो 2 पाई आर एच बराबर 264, तो 2 गुणे पाई का मान 22/7 गुणे आर का मान तो 7 आ गया, गुणे एच बराबर 264। ठीक है, अब क्या करेंगे, काटेंगे इसको, ध्यान दीजिएगा। पहली बात तो 7 से 7 कट गया, 11 से 2 11 22 दूना 44 हो गया, एच बराबर 264/44। 11 से काटो, 11 दूनी 22, 11 चौक 44, फिर 11 चौक 44, 4 छः 24, 6 आ गया। एच का मान कितना आ गया 6। हमें क्या ज्ञात करना था, हमें ज्ञात करना था, ध्यान से देखिएगा समझिएगा, हमें ज्ञात करना था व्यास और इसकी ऊंचाई का अनुपात। तो व्यास को लिखते हैं 2r और ऊंचाई को लिखेंगे h। तो 2 इंटू are का मान कितना आया है, आर का मान देखिए यहाँ पे 7 आया है, और नीचे h का मान देखिए कितना आया है, 6 आया है। तो 2 से 6 काटेंगे, 2 3 6 यानी 7/3, अनुपात में बदलेंगे 7:3। तो ये आपका पहला वाला ऑप्शन सही है। क्लियर। ये एकदम आसान चीज़ था, बस आपको हल्का सा दिमाग लगाना था। आप आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए 23 नंबर पर एक आयताकार कागज़ का टुकड़ा 44 सेमी गुणे 10 सेमी का है। इस कागज़ को मोड़कर ऐसा बेलन बनाया जाता है जिसकी ऊंचाई 10 सेमी है। बेलन का आयतन क्या होगा? बहुत बार ये पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है और बहुत कॉमन सवाल है ये। तो यहाँ पर हम ऊंचाई 10 सेंटीमीटर ऐसे समझिए हम बना देते हैं इस तरीके से, आयताकार कागज़ का टुकड़ा बना दिया हमने। ये क्या है, 44 है और ये क्या है, 10 है, ठीक है। तो 44 और 10 जब इसको मोड़ेंगे हम, ऊंचाई 10 होगी, यानी ये जो 44 है ना ये 2 पाई आर बन जाएगा। ये 44 क्या है, 2 पाई आर बन जाएगा। 2 पाई आर बराबर 44, 2 गुणे पाई का मान 22/7 इंटू are बराबर 44। तो ये देखिए 22 दूना 44 बाएं पक्ष में, दाएं पक्ष में 44 कट गया, आर बटे 7 बराबर 1, तिरछी तिरछा गुणा करेंगे आर बराबर 7। तो आर आ गया और एच ऊंचाई दिया ही है 10, एच का मान 10 दिया ही है। तो बेलन का आयतन का सूत्र हम जानते हैं क्या होता है। बेलन के आयतन का सूत्र होता है v बराबर पाई are square H, ठीक है। तो पाई का मान 22/7, आर का मान 7 गुणे 7 हो जाएगा, are square हो गया, इंटू एच का मान 10, 7 से 7 कट गया, ठीक है। और 7 दूनी 14 को 4 हासिल है, 7 दूनी 14 15, 154 गुणे 10, अब ये 1540 हो गया आपका, 1540 घन सेंटीमीटर आ गया आयतन आपका। ये ऑप्शन नंबर ग वाला सही हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं, अब की बार वाला सवाल बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही बेस्ट है, ध्यान से समझना होगा इसको। एक कमरे की ऊंचाई, चौड़ाई और लंबाई क्रमशः 3, 5, 7 के अनुपात में है। ऊंचाई, चौड़ाई और लंबाई, ध्यान दीजिएगा, ऊंचाई, चौड़ाई और लंबाई 3, 5, 7 के अनुपात में। यदि प्रत्येक बीमा को 50 सेमी बढ़ाया दिया जाए तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल 28 वर्ग मीटर हो जाता है। तो ध्यान दीजिए, ये सारे के सारे आंसर मीटर में है और ये अकेला सेंटीमीटर में है। तो सबसे पहला काम आप यही करिए <clears throat> कि सेंटीमीटर को मीटर में बदल लीजिए। छात्रों ने गलतियां बहुत बार किया है कि सेंटीमीटर मीटर को वैसे के वैसे रहने देते हैं, सीधे गुणा भाग करके कोई आंसर ला देते हैं। तो ये सबसे बड़ी मिस्टेक है, सेंटीमीटर को मीटर में बदल लीजिए। और लंबाई 3, 5, 7 के अनुपात में है ना, तो ऊंचाई, चौड़ाई और लंबाई, तो मान लीजिए ऊंचाई क्या है आपका 3x और चौड़ाई 5x और लंबाई 7x। अब तीनों में 50 सेंटीमीटर बढ़ेगा तो 50 सेंटीमीटर को क्या लिखेंगे, 0.5 मीटर, 0 दशमलव क्या लिखेंगे, 5 मीटर।
ठीक है, 0.5 मीटर तीनों में क्या करना, बढ़ा देना है। इस नाते मैंने तीनों में 0.5 को क्या किया है, जोड़ दिया है। समझ में आ रही बात? अब देखिए क्या करते हैं हम। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल 28 वर्ग मीटर हो जाता है। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल का सूत्र जानते हो क्या होता है? होता है चारों दीवारों का क्षेत्रफल 2 गुणे ऊंचाई, ध्यान दीजिएगा, 2 गुणे ऊंचाई ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, ये सूत्र है। ये सूत्र जो जानेगा वही सवाल को समझेगा। 2 गुणे ऊंचाई ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, ये होता है किसका सूत्र है? कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल का सूत्र है। तो ये हो जाता है 28। यहाँ देखिए लिखा ना 28, देखिए। तो अब क्या करेंगे, 2 गुणे ऊंचाई, ऊंचाई का मान हमारा क्या है, पहले लिखा था ऊंचाई चौड़ाई लंबाई, तो ये आपका ऊंचाई है, ये चौड़ाई है और ये लंबाई है। तो यानी 3x plus 0.5, अब ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई को क्या लिखेंगे, 5x plus 0.5 और लंबाई को 7x plus 0.5, ठीक है। चौड़ाई लंबाई मैंने इसके अंदर लिख दिया, अब जोड़ूंगा, अब कुछ नहीं करूंगा, बराबर 28 लिखूंगा। अब जोड़ेंगे हम, 2 का अंदर गुणा करें, 2 3 6x हुआ, प्लस 2 का आधा में, यानी 2 5 10, अरे 0.5 का मतलब हुआ आधा, आधा का दुगना करोगे 1 हो जाएगा, वैसे भी 2 5 10 आ जाएगा, यानी 1 आ जाएगा। इस तरीके से बड़े ब्रैकेट में क्या होगा, 5x 7x हो जाएगा 12x, अंदर 0.5 0.5 जोड़ेंगे तो 1.0 बराबर 28, ठीक है। तो 6x plus 1 एक ब्रैकेट में, अगले ब्रैकेट में 12x plus 1 बराबर क्या हुआ 28। अब ये द्विघात समीकरण का रूप ले रहा भाई, 12 6 72 x square plus 6x plus 12x, ठीक है, और प्लस 1, ठीक है ना, बराबर क्या लिखेंगे 28। तो 12 6 18x हो गया और प्लस 72 x square plus 1 बराबर 28। 28 बाई पक्ष में लाइए, 72 x square plus 18x, 28 आके एक में से घट जाएगा, 28 बाएं पक्ष में आएगा, घटेगा तो माइनस 27 होगा, बराबर 0। अब गुणनखंड कीजिए, गुणनखंड कर देते हैं यहीं बगल में हम, तो 72 गुणे 27 करिए, घटाने पे 18 आना चाहिए। एक काम करिए, पहले 9 से काट दीजिए, दोनों पक्षों का हल्का हो जाए। 9 8 72, 8x² plus 9 दूना 18, 2x 9 3 27, 3 बराबर 0। अब 8 3 24 घटाने में 2 आना चाहिए, 6 4 24, 6 में से 4 जाएगा 2। तो यहाँ लिखेंगे 8x² plus 6x plus कितना x, 6x minus 4x और माइनस 3 बराबर 0। ठीक है, तो इन दोनों में से हम कॉमन ले लेंगे 2x, बचेगा 4x plus 3। अगले ब्रैकेट में -1 कॉमन लेंगे तो बचेगा 4x plus 3 बराबर 0। तो एक ब्रैकेट में 4x plus 3, दूसरे ब्रैकेट में 2x minus 1 बराबर 0। तो 2x minus 1 बराबर 0 करेंगे तो x बराबर 1/2 आएगा, और ये माइनस में आएगा तो इस नाते इसको नहीं लेंगे, x बराबर 1/2। ठीक है, तो हमारा ध्यान दीजिए, क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन है ना, 3 5 7, ये चौड़ाई ऊंचाई लंबाई है, ऊंचाई लंबाई चौड़ाई, ठीक है ना। तो 3x को क्या करेंगे, 3x का मतलब 3 गुणे 1/2, 3/2 आ जाएगा। और 5x का मतलब 5/2, 7x का मतलब 7/2। हमें क्या ज्ञात करना था, सब इसी तरह आएगा, आधे आधे में डेढ़ डेढ़ करके भाग दे देंगे आप। दशमलव में ये कितना, ये 1.5 हो जाएगा, ये 2.5 हो जाएगा, 3.5, 1.5 2.5 3.5, ठीक है ना, 1.5 2.5 3.5। तो ये देखिए ग वाला ऑप्शन सही है, ग वाले ऑप्शन में लिखा है 1.5 देखिए, 2.5 देखिए और 3.5, क्लियर है। तो ये ग वाला आपका ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए बहुत अच्छा सवाल है, ये बहुत ही बढ़िया सवाल है, 25 नंबर।
यहाँ 25 नंबर सवाल पर विशेष ध्यान देना आपको। यहाँ पर दिया 36 मीटर लंबाई 16 मीटर चौड़ाई के हाल के अंदर की 4 दीवारों का प्लास्टर कराने का रुपया इतना खर्चा आता है। ठीक है, हाल की ऊंचाई तथा अन्य कारक समान होते हुए यदि हाल के समान आयतन का वर्गाकार हाल बनाया जाए तो दीवारों का प्लास्टर कराने में व्यय की प्रतिशत बचत या अधिकता होगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, 36 मीटर लंबाई या 16 मीटर चौड़ाई है, ऊंचाई नहीं दिया है, तो एक काम करिए, आयताकार हाल का क्षेत्रफल निकालिए। आयताकार हाल का क्षेत्रफल क्या सूत्र होता है? सूत्र होता है 2 गुणे ऊंचाई ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई। तो आयताकार की लंबाई 36 है, चौड़ाई 16 है, 36 प्लस 16, तो जोड़िए 36 16 कितना हुआ, 36 और 16 जोड़ दीजिए, 6 6 12 हुआ, 30 40 50 52 52 दूना 104 एच हुआ। ठीक है, अब क्या कहता है कि हाल की ऊंचाई तथा अन्य कारक समान होते हुए यदि हाल के समान आयतन का वर्गाकार हाल बनाया जाए तो दीवारों का प्लास्टर कराने में व्यय की प्रतिशत मात्रा क्या है। तो यहाँ पर एक बार फिर से आपको क्या करना है, वर्गाकार हाल बनेगा एक बार, और ऊंचाई उसका वही रहेगा, ऊंचाई इसका यही रहेगा, सब कुछ वही रहेगा, बस वर्गाकार आपको बनाना है। हाँ, आयतन समान है। मान लीजिए वर्गाकार कमरे का एक भुजा स्मॉल लेटर x है और ऊंचाई उसका वही है h मान लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर बोला समान सब कुछ रखना है उसका ऊंचाई वगैरह, तो भुजा उसका x है, तो x square into h, तो ये हो जाएगा वर्गाकार का आयतन। और ये आयतन किसके बराबर होगा, आयताकार हाल के आयतन के बराबर। तो आयताकार हाल का आयतन क्या है, 36 गुणे 16 गुणे एच। ये मैं क्यों लिख रहा हूँ बता रहा हूँ। आयताकार हाल का आयतन होता है LBH, तो ये L है, ये B है और H तो है ही। और वर्गाकार हाल का आयतन क्या होगा, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई। तो लंबाई चौड़ाई तो यक्स होगा क्योंकि भाई वर्गाकार है, ऊंचाई एच, दोनों पक्षों दोनों का इस नाते लिए क्योंकि क्वेश्चन में जबरदस्ती कह रहा है ऊंचाई हमने समान रखना है। तो पहली बात दोनों ओर से एच एच हमारा कट गया, तो यक्स स्क्वायर बराबर होगा 36 गुणे 16, 36 गुणे 16 करो 16 छक्का 96, 16 अड़तिया 48 और 9 48 9 57, 576। तो यक्स बराबर आ जाएगा 24, एक्स बराबर 24, यानी वर्गाकार हाल का लंबाई चौड़ाई 24 आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, उसके चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालेंगे। वर्गाकार हाल के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, वर्गाकार हाल के दीवारों का क्षेत्रफल, इसमें भी वही सूत्र होगा 2 इंटू एच, अब ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, इसका लंबाई भी 24 चौड़ाई भी 24, दोनों 24 24 है, 24 24 48, 48 दूनी कितना होता है 96 एच। ठीक है, अब आपको पता चल गया कि दोनों के क्षेत्रफल में <clears throat> अंतर कितना, 104 और 96 में अंतर कितना है, 104 में और 96 में अंतर हो जाएगा 8 का। तो प्रतिशत, अब क्षेत्रफल जब कम हुआ तो रंगाई का खर्चा कम ही आएगा भाई। पहली बात, क्षेत्रफल कम हो गया पहले से, पहले का क्षेत्रफल कितना आया 104 आया है, 104 एच देख लीजिए यहाँ पे, आयताकार जब था तो 104 एच आया क्षेत्रफल, तो जब वर्गाकार हो गया तो 96 एच आया। तो प्रतिशत कमी निकालेंगे अगर आप तो 104 में से 96 घटाएंगे तो 8 एच बटे पहले वाला 104 एच गुणे कर देंगे 100 परसेंटेज हमारा आ जाएगा। एच एच कट गया, 8 बटे 104 और गुणे 100, तो 13 बटे 104 होता है क्या, तो ये और ये ऐसे कट जाएगा, 100 बटे 13, तो कितना आएगा 63 91, 7.7% बचत होगा, अधिकता नहीं होगा। ठीक है, 7.7% क्या होगा इसका बचत होगा। एकदम क्लियर हुआ। चलिए आगे, अब की बार का सवाल एकदम से ट्रिक पर आधारित है, याद रखना। <clears throat> जब कभी घनाभ का आयतन दिया हो और भुजाओं में अनुपात दिया हो और सबसे बड़ी भुजा, छोटी भुजा या मध्य भुजा पूछे या तीनों भुजा पूछे, तो आपको दिमाग सिर्फ अनुपात वाला लगाना है। कैसे बताता हूँ, कह रहा कि घनाभ का आयतन 64,000 है, भुजाओं का अनुपात 1 2 4 है। तो घनाभ के आयतन का सूत्र क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, LBH। तो हम इन तीनों का आपस में गुणा करेंगे, 1 का 2 का 4 का, तो 4 दूनी 8 एकम 8 आ गया, 8 आ गया, 8 आ गया ना। तो अब 8 से हम 64,000 को काट देंगे, 64,000 को हम 8 से काट देंगे, तो 8 8 64, 8,000 आ गया, ठीक है, 8,000 आ गया। और इसमें पूछा है सबसे बड़ी भुजा, ठीक है, सबसे बड़ी भुजा। अब ये देखिए ध्यान से, अब इसी का घनमूल ले लीजिए तो आ जाएगा 20। अब 20 का 4 में गुणा कर दीजिए, 20 चौक 80 हो जाएगा आंसर इसका। घनमूल क्यों लेंगे? क्योंकि लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, तो LBH 3 बार गुणा हुआ ना, तो 3 बार का मतलब घन या घनमूल। इस नाते हम जो आया 8000 उसका हमने घनमूल लिया, घनमूल का 4 में गुणा करेंगे 20 चौक 80। अब इसी 20 का 2 में करेंगे तो 20 दूनी 40, तो ये चौड़ाई आ जाएगा, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई। तो 4 अनुपात में सबसे बड़ा है, तो 4 से संबंधित भुजा भी क्या होगी? सबसे बड़ी होगी। तो ये आपका कॉन्सेप्ट है, एकदम सिंपल वाला। आगे बढ़ते हैं। 27 नंबर सवाल में कुछ करना ही नहीं है। कह रहा एक हाल का क्षेत्रफल इतना है, बेवकूफ़ बनाने वाला काम है, ध्यान दो। एक हाल का क्षेत्रफल इतना है, ऊंचाई इतना है, हाल की माप क्या होगा जब कि दीवारों का प्लास्टर कराने में लागत न्यूनतम हो। जब ये शब्द यूज होगा न्यूनतम, तो उस वक्त हाल की जो लंबाई चौड़ाई होगी वह क्या होगी? एक समान होगी। क्या होगी? एक समान होगी। कम से कम न्यूनतम के लिए क्या वो कम से कम हो, यानी 672 गुणे 672, एकदम यही सही है। जब कभी ऐसा सवाल आ जाए, ठीक है। अब कहोगे गुरुजी 576 576 अगर ये रहता तब क्या होता? तब क्या होता? तब हम चेक करते इसका गुणा करने पर हमें इतना आना चाहिए, गुणा करने पर इतना आना चाहिए, तो 672 672 का गुणा करोगे तो इतना आएगा जितना कि यहाँ पे लिखा हुआ है, कितना 45 15 84, ठीक है। तो इस सवाल में कुछ है ना, बस <clears throat> logical बात है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, बड़ा अच्छा सवाल आपके सामने निकल कर आया। <clears throat> किसी रोलर की त्रिज्या का मान 1 मीटर है। चलिए रोलर का त्रिज्या r बराबर 1 मीटर लिख दिया मैंने। लंबाई का मान 7/22 है, लंबाई को h लेंगे, h बराबर 7/22। किसी मैदान को समतल करने के लिए 500 बार लुढ़काना पड़ता है, यानी 500 चक्कर लगाएगा वो। तो मैदान की जांच करने पर यह पाया जाता है कि 5% भाग पर रोलर 2 बार चल गया है, तो मैदान का कुल क्षेत्रफल क्या है। ठीक है, तो पहली बार तो रोलर वाला जब भी बात हो तो बिना कुछ सोचे समझे रोलर का वक्र पृष्ठ निकाल लीजिए। तो रोलर का वक्र पृष्ठ हम जब निकालेंगे तो क्या होगा सूत्र, 2 पाई RH, तो 2 गुणे 22/7 गुणे आर का मान तो दिया ही है कितना 1, एच का मान 7/22, तो 22 22 कट गया, 7 7 कट गया, सिर्फ आया 2 मीटर। ठीक है, <clears throat> 2 वर्ग मीटर आया वक्र पृष्ठ। अब क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, मेरी बात को सुनिएगा। <clears throat> तो मैदान का कुल क्षेत्रफल पूछा है, तो यहाँ पे लिखेंगे माना मैदान का क्षेत्रफल क्या है, x है। ठीक है, और यहाँ पर एक बात और कर, 5% भाग पर रोलर 2 बार चल गया है, यानी 5% और क्षेत्रफल बढ़ गया है। 2 बार चलने का मतलब क्या, 2 बार और मेहनत हुआ, उसको भी जोड़ लीजिए दोहराने का। तो x plus x का 5% बराबर कितना लिखेंगे, बराबर लिखेंगे 2। क्या लिखेंगे, 2। और इसमें कितने का गुणा करेंगे, 500 बार लुढ़कता है ना, तो इस 500 का हम गुणा कर देंगे। 500 बार रोलर लुढ़केगा तभी ना उतनी जगह को समतल करेगा, तो 500 का हमने यहाँ पे गुणा कर दिया। तो x plus x गुणे 5/100 बराबर 1000। अब क्या होगा, कैलकुलेशन बस करिए। तो यहाँ पर 5x 100 का गुणा x में तो 100x plus 5x बटे 100 बराबर 1000। अब इसका कैलकुलेशन ये बगल में कर लेते हैं। <clears throat> तो 105x बटे 100 बराबर 1000, तो x बराबर 1000 गुणे 100 बटे 105। ऊपर वाला नीचे जाएगा, नीचे वाला ऊपर जाएगा, तो x बराबर हमारा कितना आ जाएगा, 1000 में 105 से भाग दीजिए तो कितना आएगा, 952.38, 952.38 ये आएगा आपका इतना वर्ग मीटर क्षेत्रफल। गुणा करके भाग दे लीजिएगा, 1000 और 100 में गुणा करिए भाग दे दीजिएगा 105 का। 29 नंबर सवाल देखिए, दोनों सिरों पर खुली हुई धातु के एक बेलनाकार दोनों सिरों पर खुली हुई धातु की एक बेलनाकार धातु है, समझ लो खोखला बेलन है, ठीक है। आंतरिक व्यास 11.2, आंतरिक व्यास 11.2 और लंबाई 21 सेमी है, धातु की मोटाई 0.4 सेमी है, तो धातु का आयतन क्या? बाहरी त्रिज्या निकालो। आंतरिक व्यास दिया है, आंतरिक व्यास का मतलब आंतरिक त्रिज्या 11.2 का आधा कितना होगा? 11.2 का आधा कितना होगा भाई? 2 5 10, 1 बचा 12, 2 6 12, तो इसी में जोड़ देंगे हम, <clears throat> बाहरी त्रिज्या में मोटाई को जोड़ देंगे 0.4 को, तो 5.6 और 0.4, तो ये हो जाएगा सीधे सीधे आपको हो जाएगा 6 हो जाएगा, R1 बराबर 6। बाहरी त्रिज्या R2 निकाले, आंतरिक त्रिज्या सॉरी बाहरी त्रिज्या R1 थी और आंतरिक त्रिज्या आप निकालेंगे तो ये 5.6 आएगा, ठीक है। और ऊंचाई h बराबर 21 दिया है, लंबाई 21 का मतलब ऊंचाई 21, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं, धातु का आयतन का सूत्र लगा देंगे। आयतन बराबर पाई ब्रैकेट में R1 square minus R2 square into h। तो पाई का मान 22/7, R1 का मान 6 का स्क्वायर 36 माइनस R2 का मान 5.6, 5.6 का स्क्वायर कितना होगा मोबाइल से करके देखना पड़ेगा, इंटू एच का मान 21, 21 को काट लीजिए 7 से, और फिर 22 में गुणा कर दीजिएगा। अरे 7 से 21 कट गया 3 आया, 3 का 22 में गुणा 22 3 66, और 36 में से घटा देंगे हम, कितना घटाना है मुझे, 5.6 का स्क्वायर। मोबाइल तो हमारे पास इस वक्त है नहीं, घटाते हैं 5.6 का स्क्वायर कैलकुलेटर से। चलिए कैलकुलेटर हम खोल लिए, कैलकुलेटर में हम जोड़ रहे हैं 5.6 गुणे 5.6, 31.36, और घटाना इसमें से 36, 4.64, फिर गुणा करना कितने का, 66 का, 306.24 आ रहा है, ठीक है। हमने कर लिया।
तो गाड़ी चल जाएगी।
डायरेक्ट आप कर लीजिएगा, हो जाएगा 306.24 घन सेंटीमीटर, ये आएगा आपका आंसर। ठीक है, 30 नंबर सवाल भी एक तरह का हम कर चुके हैं। 30 नंबर सवाल की तरह एक सवाल हम बता चुके हैं आपको, लेकिन फिर भी मैं बता दे रहा हूँ, ध्यान दीजिए। एक आयताकार टिन सीट जिसका साइज 22 सेमी गुणे 16 सेमी है को मोड़कर बेलन बनाया जाता है, ऊंचाई 16 है, तो यानी 2 पाई आर का मान क्या हो जाएगा 22, आर बराबर क्या हो जाएगा 22/2 पाई। ठीक है, तो 22/2 गुणे पाई का मान 22/7 उलट जाएगा 7/22, 22 22 कट गया, 7/2 आ गया पाई का आर का मान। बेलन का आयतन का सूत्र क्या होगा, ऊंचाई एच दिया ही है, एच बराबर 16। बेलन के आयतन का सूत्र होता है पाई are square H. पाई का मान 22/7, आर का मान 7/2, स्क्वायर करेंगे तो दो बार लिखेंगे, एच का मान कितना दिया है 16, काटिए 7 से 7, 2 से 22 11 हुआ, 11 और 2 से 16 काट लीजिए, 2 8 16, 11 7 77 गुणे 8, 7 8 7 56 को 6 हासिल 5, 8 7 56 5, 56 5 61, 616 घन सेंटीमीटर, 616 घन सेंटीमीटर। तो ये आपका 30 नंबर सवाल था। तो इसी तरीके से आप mensuration के सारे सवालों को सॉल्व कर चुके हैं। अब ये तीनों पार्ट, तीन पार्ट था, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3। अब तीनों पार्ट कोशिश करेंगे एक में जोड़ दें, और अगर नहीं जोड़ पाते हैं तो तीनों पार्ट को आप अलग अलग देख लीजिएगा। दो बार ज़रूर देखना, तीन बार ज़रूर देखना, तब जा कर के आएगा, क्योंकि ये आपके लिए कठिन है। ठीक है, बड़े हाई लेवल के सवाल थे। Thank you very much.